बारह साल बाद देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन। बारह साल बाद शुक्र के घर में पधारे देवगुरु बृहस्पति। बारह साल बाद बदली देवगुरु बृहस्पति की चाल। बारह साल बाद देवगुरु बृहस्पति करेंगे क्या बदलाव? बारह साल बाद बारह महीनों तक क्या कहती है गुरु कृपा? अगले साल 25 तक गुरु कृपा क्या कुछ देगी? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ KAVITA RANA। मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य Rakesh Chaturvedi जी। सर, सबसे पहले तो Dharm Gyan में आपका स्वागत है।
नमस्कार दर्शकों, आप सभी को सादर वंदन, सादर प्रणाम और धन्यवाद कविता जी आपको भी आमंत्रित करने के लिए।
ग्रह गोचर की दुनिया में देखिए अब की बार 12 साल बाद जाकर देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन हो रहा है। मैं आपको बता दूं कि इस 1 मई को ठीक देवगुरु बृहस्पति मंगल के घर से निकलकर शुक्र के घर में यानी कि वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और गुरु, आपको तो पता है कि गुरु आपके विवाह का, आपके स्वास्थ्य का, आपके संबंधों का, आपकी तरक्की का, आपके धन धान्य का सबसे बड़ा मालिक और सबसे बड़ा कारक माना गया है। और ऐसे में आज हम आचार्य जी से यही जानने की कोशिश करेंगे कि गुरु की यही बदलती चाल शनि की राशि यानी कि मकर राशि, मकर लगन वाले लोगों के लिए कितनी शुभता लेकर आ रही है। आने वाला ये एक साल गुरु की कृपा से आपको क्या कुछ देकर जाएगा, कितनी ढेरों खुशियों की सौगातें देकर जाएगा, आइए इसी पर चर्चा करते हैं। और सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूंगी, गुरु की कृपा से आपकी बार क्या अब मकर राशि वाले लोगों के दिन अच्छे आने वाले हैं?
बिल्कुल, देखिए 12 वर्ष बाद, 12 वर्ष से अधिक का समय देखा जाएगा, वृषभ राशि में फिर से वापसी किए हैं। एक वर्ष से ज़्यादा का समय एक राशि में बिताते हैं, हर राशि, हर वर्ष एक राशि परिवर्तन करते हैं। तो वृषभ राशि जो है वह शुक्र की राशि है और शुक्र और शनि का बड़ा मित्रवत संबंध है। तो ऐसे में जब गोचर हो रहा है यह, और मकर राशि वालों के लिए यह बड़े शुभ स्थान पर गोचर हो रहा है, तो इस वजह से मकर राशि वालों के लिए अत्यंत शुभकारी रहेगा।
जी।
और देखिए कविता जी कि वर्तमान समय में जो शनि नक्षत्र है वह भी गुरु के ही नक्षत्र में है, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में ही है।
हम्म। जी।
तो ऐसे में बड़ा शुभकारी रहेगा, मकर राशि वालों के लिए बहुत सारे परिवर्तन लेकर के आएगा यह राशि परिवर्तन।
बिल्कुल। और जो कि देखिए आप एक लंबे समय साढ़े सात, साढ़े सात से गुजरे थे, अब जो कि अब अंतिम चरण में है, तो ऐसे में साढ़े सात, साढ़े जाती जाते हुए गुरु की कृपा से आपको क्या कुछ देकर जाएगी, आइए सबसे पहले बात करते हैं आपकी सेहत को लेकर।
देखिए, स्वास्थ्य कारणों से देखा जाए तो स्वास्थ्य कारणों में अत्यंत लाभकारी रहेगा। गुरु का जो गोचर ये हो रहा है और वहाँ पर बैठ करके, वृषभ राशि में बैठ करके जो गुरु की दृष्टियाँ हैं वह बड़ी शुभकारी परिणाम देंगी।
हम्म।
और मकर राशि के जातकों के लिए स्वास्थ्य में छोटी-मोटी जो परेशानियाँ चल रही थी, जो दिक्कतें आ रही थी मकर राशि के जातकों के लिए, वह दूर होंगी, स्वास्थ्य लाभ मिलेगा, स्वास्थ्य धन की प्राप्ति होगी। और विशेष रूप से एक चीज़ ध्यान देने वाली रहेगी कि साढ़े साती के चरणों में देखने को मिला है कि इनके लिए कुछ न कुछ दुर्घटना इत्यादि का भी संयोग बनाए थे, तो उस चीज़ से भी अब मुक्ति मिलती हुई नजर आ रही है, यानी कि इनके लिए स्वास्थ्य कारणों से, शारीरिक कारणों से शुभतापूर्ण रहेगा यह गोचर।
हम्म। चलिए, मतलब सेहत संबंधित दिक्कतें अब थोड़ी इनको लगेगा कि कमी हो, कम हो रही हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते बात करते हैं अब हम रिश्तों को लेकर, क्योंकि गुरु को विवाह का कारक माना गया है, तो ऐसे में आपका वैवाहिक जीवन जो आपको लग रहा था कि तनावपूर्ण से ग्रस्त है, तो वहाँ आपको कितनी बड़ी राहत मिलेगी। और अगर आप विवाह करने के इच्छुक हैं तो वहाँ आपके गुरु कितने प्रबल योग आप लोगों के लिए बना रहे हैं।
देखिए, गुरु की प्रबलता इनके लिए वैवाहिक जीवन के लिए बड़ी शुभकारी रहेगी, चाहे वह विवाह करने के लिए बात किया जाए या फिर वैवाहिक जीवन के सुख की बात किया जाए। साढ़े साती के दो चरणों में इनके लिए बड़ा तनावग्रस्त रहा है कविता जी, और साढ़े साती के चरण में चलते हुए ही, अंतिम चरण में चलते हुए गुरु की जो यह दृष्टि है और गुरु का जो शुभतापूर्ण यह गोचर है शुक्र की राशि में, यह इनके लिए वैवाहिक संयोग का निर्माण तो कर ही रहा है।
जी।
जून के बाद से और ज़्यादा इन मई में, 1 मई को गोचर हो रहा है, जून लास्ट के बाद लगभग 27-28 जून के बाद और इनके लिए प्रभावी हो जाएगा यह गुरु का गोचर और वैवाहिक संयोग बनाना शुरू कर देगा।
जी।
और इस वर्ष के अंतिम तक या अगले वर्ष शुरुआती दौर में वैवाहिक चीज़ें इनके सामने आ जाएंगी। लेकिन इसके साथ ही अगर वैवाहिक जीवन में आप पहले से थे, उतार चढ़ाव, नोक झोंक, किसी तीसरे का आना, हमेशा आपका मानसिक भटकाव होना, यह सब आप देख रहे थे, चाह कर भी अपने आप को रोक नहीं पा रहे थे, संभाल नहीं पा रहे थे, तो गुरु बृहस्पति अब शुक्र के घर में जाकर के उसमें भी कमी कर देंगे, यानी कि शुभता दे देंगे, आपका वैवाहिक जीवन सुखमय हो जाएगा।
चलिए, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं संतान पक्ष के बारे में। जी हाँ, संतान प्राप्ति के अगर आप इच्छुक हैं तो वहां से आपको कौन सी बड़ी खुशखबरी आपकी बार मिलने वाली है?
देखिए, संतान पक्ष को लेकर देखा जाए तो संतान पक्ष से यह गोचर सबसे ज़्यादा जो प्रभावी हो रहा है मकर राशि वालों के लिए, और संतान पक्ष पर ही हो रहा है।
हम्म। जी।
संतान पक्ष की वजह से, अपनी संतान की वजह से कहीं से सम्मानित हो सकते हैं, या फिर संतान आपकी कोई बड़ी उपलब्धि हासिल कर सकती है जिसकी वजह से आप गर्वान्वित महसूस करेंगे। और साथ ही साथ अगर आप संतान के लिए प्रयास कर रहे हैं, विशेष रूप से नवदंपति जो कि पिछले 2 वर्षों में प्रयास किए हैं, विफल रहे हैं, तनाव मिला है, उनके लिए बड़ा शुभकारी है।
जी।
संतान सुख की प्राप्ति का पूर्ण योग निर्माण यह गुरु बृहस्पति का गोचर मकर राशि के जातकों के लिए करेगा।
कामकाज के मामले में अब तक जो अड़चनें आपके जीवन में आ रही थी और काम धंधा आपका नहीं चल पा रहा था, संघर्ष का दौर आपको अब तक शनि महाराज दिखा रहे थे, तो अब की बार गुरु की कृपा से आपका ये सब कुछ कितनी तरक्की आपकी बार गुरु अब आपको कार्य क्षेत्र में देने वाले हैं।
देखिए, कार्य क्षेत्र के बारे में देखा जाए, कारोबार के बारे में, नौकरी पेशा लोगों के लिए विशेष रूप से पहले बात करेंगे नौकरी पेशा लोगों के लिए।
जी।
नौकरी पेशा लोगों के लिए तनाव उत्पन्न करेंगे, सहकर्मियों के साथ वाद विवाद, नोक झोंक होगा, आपके अंदर आपके ज्ञान का अहम आएगा जो कि आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। आपके वरिष्ठ के साथ, आपके सहयोगियों के साथ नोकझोंक बढ़ जाएगी, तनाव बढ़ेगा। इसके साथ ही अगर कारोबार के दृष्टिकोण से देखा जाए मकर राशि वालों के लिए, तो कारोबार के दृष्टिकोण से यह थोड़ा सा शुभकारी रहेगा गोचर।
जी।
शुभकारी कैसे कि अब तक जो प्रोजेक्ट, जो काम आपके अटके हुए थे, बहु-, बहुप्रतीक्षित थे, उनमें सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है इस गोचर में। तो कारोबार के लिहाज से, व्यापार के लिहाज से यह शुभकारी रहने वाला है।
चलिए, तो ये हमने जाना आपकी Health कैसी रहेगी, आपकी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ के बारे में। जाते जाते ये बात आ जाती है आपका आर्थिक पक्ष जानने के लिए, यानी कि धन संपदा के मामले में अब तक जो आपकी परेशानियां बनी हुई थी, आर्थिक स्थिति जो डमाडोल हो रखी थी, क्या अब उसमें एक बड़ा सुधार गुरु की कृपा से आपको लगता है कि आएगा?
जी बिल्कुल कविता जी, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए, वृषभ राशि में रहते हुए शन-, शनिदेव के ऊपर जो ये प्रभाव डाल रहे हैं वो बड़ा शुभकारी डाल रहे हैं आर्थिक दृष्टिकोण से विशेष करके। अब आप बेवजह की फिजूल खर्ची से बचेंगे, फालतू के खर्चों से मुक्ति मिलेगी और धनकोष आपका बढ़ेगा। तो आर्थिक दृष्टिकोण से यह गोचर इस एक वर्ष में आने वाले आपको मजबूत करेगा।
चलिए, तो इसी के साथ मुझे और Rakesh Chaturvedi जी को दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।